अंदोरा से अंबाला जाने वाली सुबद 6 बज़े की गाड़ी से एक विक्ति के टकराने के बाद मौत हो गई रेवले पुलिस उन्हा ने मौके पर पहुंचकर शब को अपने कब्जे में लिया और पोस्ट मार्टम करवाया अभी तक मौनितक की पहचान नहीं हो पाई है स्थाने लोगों और जन्व प्रतिमीजों ने इसे प्रवासी मज़़ूर होने की अशंग का जताई है शब को आगामी 72 घंटों के लिए शब ग्रह में शिनाखत के लिए रखा गया है 25 से 25 वर्षिये इस युवक की जेब से 2640 रुपए और 100 रुपए की चिलर निकली है इसकी मौत के कारण का अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है यहादसा लगभग 6 बज कर 15 मिनिट पर हुआ अभी गाड़ी 6 बजे अंब अंदोरा से अंबाला के लिए रवाना हुई थी तब ही यहादसा हो गया गाड़ी की ड्रैवर द्वारा रेलवे पुलिस को सूचित किया गया तो उना से रेलवे पुलिस मौके पर पहुँची और पुलिस द्वारा शव की शिनाक्त मौके पर मौजूद लोगों तथा उप्रधान ग्राम पंचायतिक पोढ़ कला से करवाई गई लेकिन स्थानी लोगों और उप्रधान द्वारा इसकी पहचान नहीं हो सकी जिससे रेलवे पुलिस ने शव को उनाक शित्री अफ्ताल में शव कक्ष में शिनाक्त के लिए बहतर घंटों के लिए रख दिया है प्रधान जी अब दो कब पता लगागी यह साथ को बजे पता लगा है कि विंदर दिंग है यहां से बहुत दारे थे प्रधान जी एक लाजबर पर पर अड़ी हुगी अग्रेल से करणोबर तो मैं उसी पर यहां पर आगया था हूँ हमें करीब साथ वजे मैस से मिला गए तेन रन ओबर होने को पका परोपे मागिया और रेले पुरी मोखे बैया के पहुंच गी और शब को कबजे में लेके आगे की कारबाई शुरू की जा रही है